गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम पढ़ेंगे सूरदास का दूसरा पद। पहला पद हमने इसके पहले पढ़ लिया है तो आज हम दूसरा पद शुरुआत करते हैं। मन की मन ही मांझ रही, कहिए जाई कौन पे उधो, नाही परत कही, अवधि आधार आस आवन की, तन मन बिथा सही। अब इस जोग संदेशनी सुन सुनी, बिरहनी बिरह दही, चाहती हुती गुहारी जितही तै उतते धार बही, सूरदास अब धीर धरही क्यों, मर जादा न लही। तो आप इससे पहले जान चुके हैं कि उद्धव संदेश लेकर आते हैं, कृष्ण का संदेश मथुरा से लेकर आते हैं वृंदावन में, जहाँ गोपियाँ कई दिनों से कृष्ण का इंतज़ार कर रही होती हैं। सूरदास ये कहना चाह रहे हैं कि गोपियाँ उद्धव को देखकर निराश हो जाती हैं, क्योंकि उन्हें तो श्री कृष्ण का इंतज़ार था और वह उद्धव को देखती हैं तो निराश हो जाती हैं। चलिए आगे देखते हैं कठिन शब्दों के अर्थ। मांझ का अर्थ है अंदर, और मांझ का क्या अर्थ है? अंदर। अवधि समय, बिथा व्यथा दुख, संदेशिनी संदेश, बिरहनी बिरह दही मतलब कि दुख की आग में जलना, इंतजार की आग में जलना। चाहती होती मतलब चाहती थी, गुहारी मतलब बुलाना, जितही मतलब जितना, उतते उतना, धीर मतलब धैर्य, मर्यादा मर्यादा। आगे हम इसका अर्थ देखते हैं। सूरदास जी कहना चाह रहे हैं कि प्रेम की मर्यादा प्रेम के आदान प्रदान में ही है। प्रेम पाना है तो प्रेम करना भी सीखो। गोपियां उद्धव के संदेश को पाकर बहुत अधीर हो जाती हैं, बहुत दुखी हो जाती हैं और वे उद्धव से कहती हैं कि मन की मन ही मांझ रही, अर्थात मन की बातें हमारे मन के अंदर ही रह गईं। कहिए जाई कौन पे उद्धव, नाही परत कहीं।
उद्धव, हम अपने मन की बात किससे कहें? हम अपने दुख की बात किसी से नहीं कह पा रहे हैं। ना ही परत कहीं का अर्थ है कि हम अपने दुख की बात किसी से नहीं कह पा रहे हैं, किसी को बता नहीं पा रहे हैं। अवधि आधार आस आवन की तन मन की व्यथा सही। आज अभी तक हमने कृष्ण के आने का इंतज़ार किया। अवधि आधार इतने समय तक हमने उनके आने का इंतज़ार किया। ये हमने आशा लगाए बैठी कि अब कृष्ण आएँगे और हम अपने तन मन की व्यथा सही, उनके प्रेम में हम अपने तन मन के व्यथा अर्थात तन मन का दुख सहते रही। अब इस जोग संदेशनी सुन सुनी बिरहनी बिरह दही। अब हम इस जोग मतलब ज्ञान का संदेश सुनी सुनी, ज्ञान के संदेश को सहकर या सॉरी ज्ञान के संदेश को सुनकर बिरहनी बिरह दही, और हम इस बिरहनी बिरह दही इंतजार की आग में हम अब जल रहे हैं। अब हम इस ज्ञान के संदेश को सुनकर इंतजार की आग में और भी जलने लगी हैं, क्योंकि हमें ज्ञान का संदेश नहीं चाहिए, हम तो प्रेम जानती हैं, हमें प्रेम का संदेश चाहिए। हमें कृष्ण के आने का इंतजार था, न कि ज्ञान के संदेश का इंतजार था। चाहती होती गुहारी जित हैं जितने उतने धार बही। अब हम जितना ही हम उन्हें पुकारते हैं, उनके रक्षा, हम अपनी रक्षा के लिए जितना हम उनको पुकारते हैं, गुहारी मतलब पुकारना, अपनी रक्षा के लिए जितना हम उन्हें पुकारती हैं उतने धार बही, उतने ही हमारी आँखों से अश्रु की धारा बहती है। सूरदास अब धीर धरही क्यों मर्यादा न लही। सूरदास जी कहते हैं कि अब हम धीर नहीं रख सकते, अब हम धैर्य नहीं रख सकते। ये जो अब मर्यादा न लही का अर्थ है, तुम्हारे ज्ञान के संदेश ने हमें और दुख को हमारे बढ़ा दिया है। अब हम इस मर्यादा मर्यादा में नहीं रह सकती। जब श्री कृष्ण ने ही प्रेम की मर्यादा का पालन नहीं किया तो हम क्यों धीर धरें, हम क्यों धैर्य रखें। प्रेम की मर्यादा यह है कि प्रेम के बदले प्रेम दिया जाए, परंतु ज्ञान योग का संदेशा भेजकर कृष्ण ने हमारे साथ छल किया है, इसलिए हमने भी अपनी मर्यादा को त्याग दिया है। ये था आपका दूसरा पद। अगला पद हम पढ़ेंगे अगले भाग में। धन्यवाद।